विद्यार्थियों, आज हम इस व्याख्यान में सामाजिक प्रतिमानों के विशेष रूप जनरीतियाँ या लोक रीतियों पर चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम समनर ने अपनी पुस्तक Folkways, जिसे जनरीतियाँ कहेंगे, 1904 में इस शब्द का प्रयोग किया था। जनरीतियाँ दो शब्दों फोक और वेज से के योग से बना है, फोक प्लस वेज, Folkways, जिसका अर्थ है जन तथा रीतियाँ। समनर जन रीतियों को सामाजिक संबंधों का आधार मानते हैं। वीर स्टीड ने लिखा है, कोई भी समाज इसके बिना नहीं रह सकता है। ये सामाजिक ढांचे के अंग हैं और सामाजिक संबंधों तथा व्यवस्था को स्थिरता प्रदान करते हैं। जब समूह की आदत सारे समुदाय की आदत बन जाती है तथा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती रहती है तो वह जनरीति बन जाती है। एक प्रकार से जनरीतियाँ समूह की मान्यता प्राप्त आदतें हैं। जनरीतियों को सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक संरचना, सामाजिक संगठन, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक संतुलन आदि के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभानी पड़ती है। इसलिए इनकी परिभाषा, कार्य, महत्व और विशेषताओं को देखना अति आवश्यक है। हम जनरीतियों की परिभाषाओं की चर्चा करेंगे। विभिन्न विद्वान, विभिन्न समाजशास्त्रियों जैसे मैकाइवर एवं Page, Gillin and Gillin, Odum, Bogardus आदि ने जनरीतियों को परिभाषित किया है। मैकाइवर एवं पेज के अनुसार जनरीतियाँ समाज में मान्यता प्राप्त या स्वीकृत व्यवहार करने की पद्धतियाँ हैं। यानी समाज में हम कोई भी व्यवहार करते हैं जो मान्यता प्राप्त हो, उसका जो तरीका है वह जनरीतियाँ है। इसी प्रकार ग्रीन के अनुसार जनरीतियाँ क्रिया करने की वे पद्धतियाँ हैं जो एक समाज अथवा एक समूह में सामान्य है और वे एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती है। इसी प्रकार गिलिन और गिलिन के अनुसार जनरीतियाँ दैनिक जीवन में व्यवहार करने के वे प्रतिमान है जो अनियोजित या बिना किसी तार्किक विचार के ही सामान्यतः समूह में अचेतन रूप से उत्पन्न होते हैं।
इसी प्रकार बोगार्डस ने परिभाषा दी है, एक समूह की जनरीतियाँ, एक समूह की जनरीतियों में रूढ़ियों और व्यवहार की और सभी रीतियाँ सम्मिलित होती है जो रुचिकर समझी जाती है, लेकिन वे समूह के कल्याण के लिए अनिवार्य नहीं है। इसी प्रकार ओडम ने जनरीतियों को परिभाषा इस दी है कि जनरीतियाँ साधारणतया व्यक्ति की आदतें और रीति रिवाज है जो स्वाभाविक रूप से स्वतः उत्पन्न होती है और जीवन के विभिन्न परिवर्तनों के साथ साथ धीरे धीरे विकसित होती है। इसी प्रकार यूटर और हार्ट ने परिभाषा दी है, जनरीतियाँ केवल कार्य करने की वे आदतें मात्र होती है जो समूह के सदस्यों में सामान्य होती है। वे जन साधारण की रीतियाँ हैं जो कुछ अंशों में प्रमाणित होती है और अपने स्थायित्व के लिए कुछ अंशों में परंपरात्मक अभिमति रखती है। इन इन परिभाषाओं के आधार पर स्पष्ट होता है कि जनरीतियाँ सामाजिक प्रतिमानों का एक प्रकार है जो व्यक्ति के व्यवहार को नियंत्रित करता है। ये स्वीकृत व्यवहार करने के तरीके हैं, ये पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते रहते हैं। जनरीतियाँ सामाजिक नियम होते हैं, ये अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के साधन हैं। सामान्यतः ये अपरिवर्तनशील होती है, लेकिन इनमें कभी-कभी थोड़ा परिवर्तन भी होता रहता है। ये आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, इनका उल्लंघन करने पर कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती है। हम जनरीतियों की कुछ विशेषताओं को देखेंगे जिससे इसकी अवधारणा को और स्पष्ट रूप से समझा जा सके। जनरीति की विशेषता, जनरीतियों की विशेषता नंबर वन, जनरीतियाँ मानव की आवश्यकताओं, उद्देश्य आदि की पूर्ति के साधन हैं। नंबर दो, जनरीतियाँ सामाजिक व्यवहार करने की समाज द्वारा मान्यता प्राप्त स्वीकृत कार्य प्रणालियाँ हैं। नंबर तीन, व्यक्ति इनका पालन सामान्यतः अचेतन अवस्था में करता है, ये मुश्किल से ही चेतन मस्तिष्क में प्रवेश करती है। नंबर चार, समनम के अनुसार जनरीतियों की उत्पत्ति और विकास समूह की आदत से स्वतः होता है। नंबर पाँच, जनरीतियाँ औपचारिक होती है, सॉरी जनरीतियाँ अनौपचारिक होती है। नंबर छः, जनरीतियाँ असंगठित होती है। नंबर सात, जनरीतियाँ मानव व्यवहार को नियंत्रित करने के अनौपचारिक, अलिखित, असंगठित, अप्रत्यक्ष और अचेतन साधन है।
नंबर आठ, जनरीतियों की संख्या समाज में अनंत होती है, इनकी सूची बनाना बहुत कठिन है। नंबर नौ, ये मानव समाज तथा संस्कृति के लिए अत्यंत उपयोगी और महत्वपूर्ण होती है। नंबर दस, जनरीतियाँ मानव व्यवहार में एकता, एकरूपता, व्यवस्था और संतुलन बनाए रखती है, ऐसा बियर स्ट्रीट का मानना है। इसी प्रकार नंबर ग्यारह, जनरीतियाँ अधिव्यक्तिक और अधि सामाजिक होती है। नंबर बारह, जनरीतियाँ सार्वभौमिक होती है, जहाँ जहाँ मानव समाज है वहाँ वहाँ जनरीतियाँ होती है। नंबर तेरह, दुर्खीम का कहना है ये सामाजिक तथ्य है, अर्थात ये व्यक्ति से बाहर है और व्यक्ति पर नियंत्रण रखते हैं। नंबर चौदह, जनरीतियों की प्रकृति स्थायी होती है, यह कई पीढ़ियों तक हस्तांतरित होती रहती है। नंबर पंद्रह, जनरीतियाँ जनरीतियों का उल्लंघन करना समाज की अवहेलना होती है। अब हम जनरीतियों के महत्व को भी कुछ बिंदुओं में देख लेते हैं। जनरीतियों को सामाजिक जीवन में बहुत महत्व है। नंबर वन, विश्वविख्यात समाजशास्त्री समनर के अनुसार जनरीतियाँ सामाजिक संबंधों का आधार है। किंग्सले डेविस ने लिखा है कि जनरीतियाँ मानव जीवन के आधारभूत तथ्य हैं। डेविस ने यह भी लिखा है कि मानव अपना जीवन जनरीतियों से आरंभ करता है तथा इन जनरीतियों तक सीमित रहता है। इनके अनुसार जनरीतियाँ मानव जीवन का मेरुदंड है। व्यक्ति जनरीतियों का बार बार पालन करता है, इससे ये व्यक्ति के व्यवहार की आदत बन जाती है। इसके आधार पर व्यक्ति एक दूसरे के व्यवहार का अनुमान लगाने में समर्थ होते हैं। कौन कब क्या क्रिया या प्रतिक्रिया करेगा, इसका अनुमान लगाना सरल हो जाता है। रॉबर्ट बी बियर स्ट्रीट जनजातियों के अनेक महत्व बताते हैं। इनका कहना है कि जनजातियाँ जनरीतियाँ समाज का ही सही जानकारी प्रदान करती है। समाज बिना जनरीतियों के व्यवस्थित संगठित नहीं रह सकता है। जनरीतियाँ सामाजिक प्रतिमान के आधार है। ये ये सामाजिक संरचना को संतुलन, गतिशीलता तथा एकता प्रदान करती है। जनरीतियाँ समाज में समरूपता लाने में सहायता प्रदान करती है। इसी प्रकार जनरीतियाँ मानव की आवश्यकताओं, इच्छाओं और मनोकामनाओं की को पूर्ण करने समाज द्वारा मान्यता प्राप्त साधन है। ये समाज के सदस्यों के व्यवहार, प्रतिक्रिया और प्रतिस्पर्धा आदि को व्यवस्थित करती है। जनरीतियाँ सामाजिक नियंत्रण के महत्वपूर्ण साधन है। ये एक पीढ़ी का संचयी ज्ञान दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित करती है। धन्यवाद। हमने जनरीतियों का की अवधारणा देखी है। अब हम अगले व्याख्यान में प्रथा का उल्लेख करेंगे। धन्यवाद।